हेलो फ्रेंड्स, आपको आपके अपने चैनल Gurukul Vedic academy में आपका स्वागत है। जैसा कि फ्रेंड आप जानते हैं कि आपकी तैयारी सुनिश्चित करने के लिए हमने अपने चैनल पर मैथ्स एंड करंट अफेयर्स की डेली क्लास स्टार्ट कर रखी है और साथ में फ्रेंड आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमने STATIC GK भी स्टार्ट कर रखा है। तो हमने जैसे STATIC GK में आपको फर्स्ट क्लास में आपको इतिहास में जो वंश स्थापना हुए थे हमारे भारत देश में विदेशी आक्रमण द्वारा, उनके और उनके संस्थापकों के बारे में जिक्र किया था। और उसके बाद आपके लिए हम STATIC GK में हमारे इतिहास की, भारतीय इतिहास की प्रमुख जो लड़ाइयाँ थी उसके बारे की फर्स्ट वीडियो के फर्स्ट पार्ट अपलोड कर चुके हैं। अगर आप नहीं देखे हैं तो जाइए चैनल पर प्लेलिस्ट में आप देखिए। आज हम आपको इतिहास की प्रमुख लड़ाइयों का part-2 लेकर आए हैं। तो ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए हम स्टार्ट करते हैं और आप चैनल को सब्सक्राइब, शेयर एंड लाइक कीजिए फ्रेंड। चलिए देखते हैं हमारा क्या है। तो फ्रेंड देखिए, पहला है हमारे पास आ गया युद्ध स्थल आता है, उसके बाद समय आता है, फिर किसके बीच में हुआ, फिर मुगल सेनापति कौन था उस टाइम और विजेता कौन रहा फ्रेंड। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड क्या हुआ, मालवा का युद्ध। मालवा का युद्ध, जो मालवा का युद्ध था फ्रेंड, मालवा की, मालवा जो राज्य था उस टाइम, मालवा राज्य का जो राजधानी थी वो था हमारा सारंगपुर। सारंगपुर उस टाइम मालवा, मालवा का फ्रेंड क्या था, राजधानी थी। तो ये फ्रेंड किसके किसके बीच में हुआ, सॉरी समय का देखिए, 1561 में मालवा का युद्ध हुआ। सबसे पहले युद्ध हुआ मालवा का युद्ध जो 1561 में, सबसे पहले मतलब इस स्लाइड की बात कर रहा हूँ फ्रेंड मैं। तो मालवा का युद्ध जो हुआ वो 1561 में हुआ। किसके बीच में हुआ फ्रेंड, अकबर और बाज बहादुर के बीच में हुआ। जो मालवा का राजा था बाज बहादुर, उसके बीच में हुआ। एक्चुअल में फ्रेंड क्या था कि जो अकबर था वो अपना राज्य विस्तार करने के लिए, साम्राज्य विस्तार करने के लिए उसने सोचा, तो उसने अपने सेना को हर दिशा में सेना, सेनापति के साथ भेज दिया और युद्ध लड़ा और जिससे वो युद्ध जीता और अपने साम्राज्य का विस्तार किया। तो देखिए यहाँ पर उसी तरह अकबर की जो सेना थी, तो अकबर की सेना का यहाँ पर किस सेनापति ने, मुगल सेनापति कौन था जिसने अकबर की सेना का नेतृत्व किया, तो देख लीजिए फ्रेंड आदम खां। आदम खां जो था वो मुगल सेनापति था जिसने सेना का नेतृत्व किया और विजेता कौन बना, अकबर बना। यानी अकबर की सेना है तो लड़ने गई तो अकबर ही विजेता बनेगा, अकबर का ही साम्राज्य था। तो हमारा सेकंड है फ्रेंड मेवाड़ का युद्ध। मेवाड़ का युद्ध बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है फ्रेंड। आपको ये मालवा का युद्ध भी आपको याद रखना। देखिए जितने भी मैंने लिए हुए हैं आपके लिए इसमें युद्ध, ये सिर्फ वही युद्ध है फ्रेंड जो कि बहुत बार एग्जाम में रिपीट हो चुके हैं। डेट, किसी में डेट पूछा गया है तो किसी में किसके और किसके बीच में पूछा गया है। आ, कभी पूछा गया है कि मुगल सेनापति, जब एग्जाम टफ होगा तो पूछेगा मुगल सेनापति कौन था। विजेता तो वो मतलब इतना नहीं पूछता है, लेकिन ये मतलब एग्जाम में बहुत बार आया हुआ है, आप इतना याद रखिए, सभी इंपॉर्टेंट ही है आपके लिए, ठीक है। तो फर्स्ट हमारे यहाँ 1568 में मेवाड़ का युद्ध कब हुआ था, 1568 में यानी 1568 में किसके किसके बीच में देखिए, उदय सिंह और अकबर के बीच में युद्ध हुआ। मुगल सेनापति यहाँ अकबर था, खुद यहाँ पर अकबर ने अपनी सेना का नेतृत्व किया। ठीक है फ्रेंड, विजेता अकबर बना। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए हम अपना नेक्स्ट देखते हैं स्लाइड में क्या है। नेक्स्ट में है फ्रेंड kalijar ka yudh, मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्रेंड kalijar ka yudh, उसके बाद chosa ka yudh, ये दोनों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट युद्ध है फ्रेंड। तो देखिए kalijar ka yudh था फ्रेंड, वो पहला हुआ था मतलब पंद्रह सौ उनहत्तर में हुआ था फ्रेंड। जो kalijar ka yudh था, दो बार इतिहास में दो बार kalijar ka yudh हुआ है फ्रेंड। एक बार हुमायूं के टाइम में हुआ था कालिंजर का, आए एक बार अकबर, जो ये वाला है अकबर के टाइम का है फ्रेंड। ठीक है फ्रेंड, तो जो हुमायूं वाला है, मैं आपको हुमायूं वाला बता, जिस हुमायूं वाला ही बताता हूँ आपको। हुमायूं जो था उसने कालिंजर का, कालिंजर पर हमला किया। जो उस टाइम जो कालिंजर का राजा था प्रताप रुद्रदेव था, जो काल-, कालिंजर का शासक था। जब हुमायूं ने, यानी अकबर का बेटा था हुमायूं, हुमायूं का बेटा था, सॉरी फ्रेंड बाबर का बेटा था हुमायूं, हुमायूं का बेटा था अकबर। तो जो हुमायूं था यानी बीच वाला कह सकते हैं हम, अ, बाबर के बाद आया जो हुमायूं यानी उसका बेटा, तो उसने कालिंजर पर आक्रमण किया। कालिंजर का उस टाइम राजा था प्रताप रुद्र, और पंद्रह सौ इकतीस में, यानी मैं इसमें स्लाइड में नहीं लिया है, लिया है मैंने क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं था वो, तो आप तो सुन लीजिए। तो पंद्रह सौ इकतीस में उसने हमला किया, यानी आक्रमण किया, किस पर? कालिंजर पर। हुमायूं ने। उस टाइम राजा था कालिंजर का प्रताप रुद्र देव, ठीक है, प्रताप रुद्रदेव कालिंजर का राजा था। लेकिन क्या हुआ, हुमायूं असफल हो गया, यानी सक्सेस नहीं मिला, वो असफल हो गया, फेल हो गया। तो, तो कह सकते हैं हम, तो इसलिए हम उसको लिए नहीं। तो ये वाला जो है हमारे पास, ये kalijar ka yudh जो है ये अकबर का टाइम का है। अकबर उस टाइम अपना जब साम्राज्य का विस्तार कर रहा था तो उसने कालिंजर पर हमला किया पंद्रह सौ उनहत्तर में, और ये युद्ध हुआ रामचंद्र और अकबर के बीच में। इस टाइम जो कालिंजर का राजा था वो रामचंद्र था, और, अ, जिसने अकबर जिसे बीच में हुआ अकबर के बीच में। मुगल सेनापति मजनू खां, इस युद्ध में अपने सेना को अकबर ने सेना का नेतृत्व मजनू खां द्वारा करवाया था। विजेता अकबर बना फ्रेंड। कालिंजर को उसने अपना साम्राज्य मिला लिया जीत के। अब चौसा का युद्ध देखिए फ्रेंड, चौ-, चौसा का जो युद्ध है ये बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत मतलब इंपॉर्टेंट कह सकते हैं इसको, मोस्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये बहुत बार एग्जाम में आया है, बहुत बार SSC में तो मान लीजिए कि फेवरेट क्वेश्चन में से एक है, चौसा का युद्ध पूछता है। समय देखिए चौसा का युद्ध का क्या हुआ है, इसका छब्बीस जून पंद्रह सौ उनतालीस का, का समय है फ्रेंड, ठीक है। ये किसके बीच में हुआ था? ये हुआ था हुमायूं और शेर शाह सूरी। जो शेर शाह सूरी था फ्रेंड, उसका नाम था शेर खां। क्या नाम था? शेर खां नाम था शेर शाह सूरी का फ्रेंड। तो इसलिए उसने इन दोनों के बीच में, अब मैंने शेरशाह सूरी इसलिए रख लिया कि कई बार एग्जाम में पूछ देता है कि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, शेरशाह सर ने तो शेर खां पढ़ाया था, यहाँ पर शेरशाह सूरी पूछ दिया है, तो उसका रियल नेम था शेर खां, लेकिन बाद में उसका नाम ये शेरशाह सूरी हो गया। इस सूरी सूरी इसलिए लिखा जाता है कि वो सूरी वंश का था। शेरशाह शेर खां जो शेर खां था फ्रेंड, वो सूरी वंश का था, ठीक है, इसलिए सूरी लिखा जाता है। और शेरशाह जो है ना, उसने उपाधि धारण की थी फ्रेंड, वो बताता हूँ मैं। जब ये युद्ध chosa ka yudh जीत गया था शेर खां, तो उसने ये शेरशाह सूरी की उपाधि धारण कर ली थी, ठीक है फ्रेंड। तो सेनापति देखिए इसका क्या है, हुमायूं। मुगल सेनापति जो उस टाइम कौन था, हुमायूं ने अपना खुद ही युद्ध का नेतृत्व किया था और इसी में विजेता हुमायूं शेरशाह सूरी हुआ था। जीता कौन, शेरशाह सूरी। एक फ्रेंड एक और बात आपको बताते हैं लोग, जो ये हुमायूं था, इसने ये युद्ध जो है ना, ये जाकर बिहार का राजा था, जो शेरशाह सूरी था बिहार का राजा था, तो इसने सीधा बिहार में जाकर वहाँ पर आक्रमण किया। तो मतलब फ्रेंड आप लोग, कई लोग तो ऐसे होता है कि जो बिहारी को बहुत मजाक बनाते हैं, तो सुन लीजिए कि ऐसे इतिहास में ऐसे ऐसे मतलब महान कह सकते हैं बिहारी रहे, जैसे अशोक जो था मगध साम्राज्य, मगध साम्राज्य आपको सबको पता है कहाँ का मगध साम्राज्य है। तो बिहार, उत्तर प्रदेश और बंगाल सब मिलाकर उस टाइम मगध साम्राज्य हुआ करता था। और उनकी राजधानी पाटलिपुत्र जो आज के टाइम में पटना है, वो राजधानी हुआ करती थी, ठीक है फ्रेंड। तो सासाराम जो है बिहार में एक जगह है, वहाँ पर शेरशाह सूरी था। तो हुमायूं ने शेरशाह सूरी पर हमला किया था बिहार में जाकर, उस टाइम गंगा में बाढ़ आया हुआ था फ्रेंड। तो जब ये हमला किया तो उधर से उसने शेरशाह सूरी ने भी हमला किया और इसको इतना मारा, मतलब कह सकते हैं मतलब हरा दिया युद्ध में, और इसको अपनी जान बचाकर भागना पड़ा गंगा जी को पार करते। तो गंगा जी में जब ये डूबने लगा तो एक उस टाइम मछुआरा जो था उसने इसको बचाया था फ्रेंड, शेरशाह सूरी को। उसका नाम बताता हूँ मैं, निजाम नामक निजाम उसका नाम था, उसका जो मछुआरा था जिसने इसको बचाया था हुमायूं को। और वहाँ से हुमायूं भागा कि पूछिए मत आप। तो चलिए याद रखिएगा, chosa ka yudh 26 जून पंद्रह सौ उनतालीस को हुआ हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में, और मुगल सेनापति यहाँ हुमायूं ने अपना सेना खुद नेतृत्व किया और शेरशाह सूरी जीत गया। तो हमारा जो नेक्स्ट है वो है प्रथम Karnataka. देखिए फ्रेंड, Karnataka ka yudh आ गया और इसमें सेनापति नहीं, इसमें संधियाँ हुई हैं, ठीक है। पहले तो समय देखिएगा, फिर किसके बीच में हुआ, उसके बाद संधि हुई, उसके बाद विजेता हम बताएंगे। संधि का मतलब होता है कि फ्रेंड अगर कोई मान लीजिए दो आदमी, दो, दो योद्धाओं के बीच में या दो व्यक्तियों के बीच में जो लड़ाई होती है, एक हार रहा होता है तो उसको उसके जो जीत रहा है, जो जीत रहा है उसकी शर्तें मान लेता है हारने वाला, तो उसको संधि बोलते हैं।
जान बख्श दी जाती है संधि के अनुसार और उसकी शर्तें मान लेता है। तो तो देखिए इतिहास में तीन Karnataka ka yudh हुए हैं, तीन बार Karnataka ka yudh है और तीनों ही देखिए एग्जाम एक देखिए Karnataka लोग कहता है Karnataka के युद्ध हो गया, मैसूर के युद्ध हो गया, बहुत कम एग्जाम में आते हैं। मैसूर का तो आ भी जाता है, Karnataka के बारे में तो बहुत कम। तो बताते हैं फ्रेंड एक टफ क्वेश्चन में से आता है, जब टफ एग्जाम होता है, जो टफ क्वेश्चन फ्रेम किया जाता है तो Karnataka ka yudh पूछता है। पीसीएस में आया हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए प्रथम Karnataka ka yudh कब हुआ था फ्रेंड? ये हुआ था सत्रह सौ छियालीस से अड़तालीस तक, यानी सत्रह सौ छियालीस और अड़तालीस के बीच में हुआ। किसके बीच में हुआ फ्रेंड? अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में। Karnataka के तीन युद्ध, तीन युद्ध हुए फ्रेंड, इसको बोलते हैं एंग्लो फ्रांसीसी युद्ध बोलते हैं। तो एंग्लो का मतलब ही होता है अंग्रेज, तो मैंने सीधा हिंदी में लिख लिया हूँ, अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच में हुआ। तीन बार Karnataka हुआ, तीनों ही अंग्रेजों और फ्रांसीसी के बीच में हुआ था। देखिए संधि देखिए, ए ला शापेल नाम की संधि हुई थी। ए ला शापेल सत्रह सौ अड़तालीस में ये संधि हुई, विजेता यहाँ पर फ्रांसीसी हुए थे। Karnataka का जो दूसरा युद्ध हुआ था फ्रेंड वो सत्रह सौ उनचास से चौवन के बीच में हुआ। इस ये भी अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में हुआ, क्योंकि तीन युद्ध हुए हैं, मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको। और तीनों एंग्लो फ्रांसीसी युद्ध बोलते हैं Karnataka का, तो अंग्रेज और फ्रांसीसी ही होंगे। इसकी संधि देखिए फ्रेंड क्या थी, पौंडीचेरी की संधि। यहाँ पौंडीचेरी की संधि हुई थी सत्रह सौ पचपन में, ठीक है फ्रेंड। और इसके विजेता देख लीजिए, विजेता है अंग्रेजों का प्रभाव बढ़ा। देखिए पौंडीचेरी की जो ये Karnataka का द्वितीय युद्ध हुआ था फ्रेंड, देखिए फर्स्ट युद्ध में तो फ्रांसीसी जीते और जो वहाँ संधि किए थे एला शापेल नाम की संधि हुई थी, ठीक है। संधि भी याद रखिएगा, संधि बहुत बार पूछता है एग्जाम में, ये टफ एग्जाम में फ्रेम होता है, जो मैं कैसे कह सकते हैं कि जो टफ लेवल का क्वेश्चन होगा उसमें संधि आ, पीछे मुगल सेनापति पूछता है, और, और Karnataka के से रिलेटेड जो होगा वो टफ एग्जाम में पूछता है, मतलब टफ क्वेश्चन में से एक है। तो यहाँ जब ये युद्ध में क्या हुआ, अंग्रेज जीते, इस तरह अंग्रेजों का प्रभाव बढ़ा तो अंग्रेज जीते, इसमें अंग्रेज का प्रभाव बढ़ गया था। अब देखिए तृतीय युद्ध, Karnataka का तीसरा युद्ध कब हुआ? तो Karnataka जो का जो तीसरा युद्ध हुआ था फ्रेंड वो हुआ था समय, समय देख लीजिए आप, सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ के बीच में हुआ। किसके बीच में हुआ पता ही है आपको, अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच में हुआ। संधि यहाँ पर हुई थी पेरिस की संधि, इसको बोलते हैं पेरिस। एग्जाम में बहुत बार आता है ये, ये तो आप सुने होंगे, एग्जाम भी देखे भी, देखे भी होंगे। पेरिस की संधि पूछता है कि पेरिस की संधि कब हुई थी, तो पेरिस की संधि देख लीजिए सत्रह सौ तिरसठ में हुई थी। कब हुई थी? सेवेंटी सिक्सटी थ्री में पेरिस की संधि हुई थी फ्रेंड। विजेता देख लीजिए आप, अंग्रेज हुए इसमें, अंग्रेज यहाँ जीत गए थे, ठीक है, यानी एंग्लो जीत गए थे। पेरिस की संधि का डेट याद रखिएगा, और Karnataka से संबंधित युद्ध था, ठीक है फ्रेंड। और belgram के युद्ध, ये युद्ध हुआ था फ्रेंड, डेट देखिए इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट युद्ध है, सत्रह मई पंद्रह सौ चालीस को हुआ। किसके बीच में हुआ? शेर शाह सूरी और हुमायूं के बीच में। देखिए फ्रेंड क्या है, जब chosa ka yudh हुआ था तो उस टाइम शेरशाह सूरी का नाम था शेर खां। तो उस जब युद्ध chosa ka yudh जीत गया तो शेरशाह सूरी ने तो शेरशाह सूरी ने हुमायूं को दुरा दुरा उस टाइम chosa के युद्ध में पीटा था और वहाँ से हुमायूं अपनी जान बचाकर भागने में कामयाब हो गया। और वहाँ पर गंगा जी में बाढ़ आई हुई थी। देखिए चौसा जो था ना वो बिहार में पड़ता था, आपको मैंने ऑलरेडी पीछे बता दिया। तो वहाँ पर उसके सेना एक आदमी था जिसने निजाम नाम था, उसने उसको बचाया था। तो हुमायूं वापस अपने क्षेत्र में आकर उसने अपने सेना का संगठन करके कन्नौज पर उस टाइम शेरशाह सूरी था तो उस पर वहाँ हमला कर दिया। लेकिन वहाँ भी हुमायूं हार गया शेरशाह सूरी से और भाग गया, सिंध चला गया। भाग कर कहाँ चला गया? सिंध चला गया हुमायूं। और यहाँ जीत कौन गया? शेरशाह सूरी जीत गया फ्रेंड। तो फ्रेंड हमारा आज का जो इतिहास की प्रमुख लड़ाइयों लड़ाइयों जो का वीडियो था वो यहीं पर कंप्लीट होता है। और इसके बाद एक एक पार्ट और बनेगा इतिहास की प्रमुख लड़ाइयों में से, जिसमें अंग्रेज़ों से लेकर और भी कई संधियाँ से रिलेटेड होंगी, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होगा फ्रेंड। तो आई होप आप पहला पार्ट देख लीजिए, उसके बाद ये वाला देखिए, तो थर्ड अपलोड हम करेंगे तो देखिए आपका पूरा इतिहास में जो लड़ाइयाँ होंगी जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से होंगी वो सब आपका कवर हो जाएगा। आपको कोई चिंता करने की बात नहीं है फ्रेंड। आई होप आपको सब समझ आया होगा। चलिए फ्रेंड चैनल को आप शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड चलिए thank you friend, okay bye bye.